नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार सी, एकदम Tasty सी ढाबा स्टाइल बढ़िया वाली दाल। अब आप कहेंगे कि दाल तो हम सभी को बनाने आती है, पर कुछ इस तरह से बना के देखिए, आपको मज़ा ही आ जाएगा। उसके लिए आपको चाहिए masoor dal। तो यहाँ पर मैंने एक कप masoor dal लिया है। इसे हम दो से तीन पानी से अच्छे से धो लेंगे, यानी कि वॉश कर लेंगे। आप चाहे तो इसे दस मिनट भिगो सकते हैं या डायरेक्ट ही गैस को ऑन करके कुकर रख दें और ये दाल डाल दें। साथ ही साथ मैंने इसके अंदर दो ग्लास पानी डाला है, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है। अच्छे से इसे मिला लेंगे और कुकर का ढक्कन देते हुए इसे हम तीन से चार विसल यानी कि तीन से चार सीटी आने तक पकाएँगे। जैसे ही पक जाए गैस को बंद कर लेना, उसके बाद ही कुकर का ढक्कन खोलना। आप देख सकते हैं दाल जो है वो अच्छे से पक चुकी है। तो इसे अच्छे से एक बार मिला लीजिए और देखिए कुछ इस तरह से है। अब यहाँ पर मैंने फिर से गैस को ऑन करके कढ़ाई रख दी, इसमें मैंने दो चम्मच तेल डाल दिया। जैसे ही गर्म हो गया चौथाई चम्मच जीरा डाल दिया, साथ ही साथ दो लंबे कटे हुए प्याज और तीन टमाटर कटे हुए डाल दिए। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से भूनेंगे। जो ये ढाबा स्टाइल दाल होती है ना, इसमें हम कड़ी पत्ते वगैरह कुछ भी नहीं डालेंगे, बस इन दोनों को हमें अच्छे से भूनना है। आप देखेंगे प्याज भी भुन चुका है, टमाटर भी सॉफ्ट हो गया है। तो बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। दाल को पकाते वक्त भी डाला था इसलिए थोड़ा सा ही डालना। आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर डालकर मसालों को प्याज टमाटर के साथ एक से दो मिनट तक भूनेंगे। उसके बाद ये जो पकी हुई दाल है वो आपको इसके अंदर डाल देनी है और इसे एक मिनट तक और भूनना है। इस तरह से भूनना, उसके बाद ही इसके अंदर पानी डालना, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मैंने एक मिनट तक भून लिया। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो ग्लास पानी। अब आपको दाल ज़्यादा पतली पसंद है तो आप तीन ग्लास डाल सकते हैं, पर ढाबा स्टाइल है ना तो थोड़ी सी गाढ़ी ही अच्छी लगती है। पानी मैंने दो ग्लास डाल दिया है, अच्छे से मिला लेंगे। और इसके अंदर अब मैं डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक और इसे अब खुला ही पकाना है बीच बीच में मिलाते हुए तकरीबन छः से सात मिनट के लिए। तो आप देखेंगे जैसे जैसे ये पकती जाएगी अच्छा सा उबाल भी आता जाएगा और ये दाल जो है वो गाढ़ी भी होती जाएगी। तो बस कुछ इसी तरह से मिलाते जाए और पकाते जाएँ। थोड़े से मैंने ताज़े धनिया के पत्ते भी काट कर डाल दिए हैं और अच्छे से मिला लिया है। लगभग यहाँ पर छः से सात मिनट हो चुके हैं और ये ढाबा स्टाइल बहुत ही बढ़िया सी दाल बनकर तैयार है। तो अगर घर पर सिर्फ प्याज टमाटर है तब आप ये बना सकते हैं बढ़िया सी दाल। ये सच में इतनी स्वाद वाली लगती है। इसे आप चावल के साथ खाएं और थोड़े से ये जो खिचिया होता है ना उसके साथ या पापड़ वगैरह के साथ भी ले सकते हैं। ये दाल बहुत ही बहुत बहुत ही स्वाद वाली लगती है। तो एक बार ये ढाबा स्टाइल दाल की रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। और हाँ, यहाँ तक आए ना तो बिना चैनल को सब्सक्राइब करें ना जाए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.